Welcome back to the channel Neha में आपका स्वागत है। गाइस, कुछ समय पहले हमने एक वीडियो बनाया था अपनी Nexon mileage टेस्ट पे और हमने उसमें 18 से 19 तक का माइलेज निकाल लिया था और काफ़ी हमारे पास कमेंट आए लोगों के कि हमारी जो गाड़ी है वो 10 का, 11 का, 12 का एवरेज दे रही है, उससे ज़्यादा दे ही नहीं रही है। तो आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे और क्या आप ऐसा गलत कर रहे हैं कि आपकी गाड़ी 10, 11, 12 का माइलेज दे रही है और हमारी गाड़ी, हम क्या ऐसा सही कर रहे हैं कि हमारी गाड़ी 19 20 का दे रही है और आज भी हम इसको ड्राइव करते हैं तो ये हमारा हमें देती है अठारह उन्नीस तक का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये वीडियो। अब वीडियो शुरू करने से पहले क्या करना, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर। तो चलिए। सो गाइस, गाड़ी से एवरेज निकालने के कुछ कॉमन तरीके होते हैं और कुछ डिफरेंट तरीके होते हैं। और हमारे जो चैनल में हमने पाया है कि बहुत सारे हमारे मैसेज आए हैं कि आपके कैसे उन्नीस बीस निकल रहा है और हमारा क्यों दस ग्यारह दे रही है और आपका फेक है करके। और उनमें से एक सब्सक्राइबर का फ़ोन भी आया हमारे पास और उन्होंने हमसे जाना कि कैसे आप लोग बीस निकाल रहे हैं, उनकी तो ऑटोमेटिक गाड़ी थी और फिर भी वो दस ग्यारह का दे रही थी। तो हमने उनके कुछ ड्राइविंग हैबिट्स बताई और उनको कुछ चलाने के तरीके बताए जो आज हम अपनी वीडियो में बताने वाले हैं आपको भी। और उसके बाद दोबारा उनका फ़ोन आया है कि अब हमें उनकी गाड़ी जो है वो ट्वेंटी का एवरेज दे रही है और हम कोशिश करेंगे कि उनसे बात करने की कि वो हमारे चैनल में आए।
और हम बहुत जल्द उनको अपने चैनल में लेके भी आने वाले हैं।
लेकिन हाँ, मतलब
हाँ, ताकि वो अपनी टेस्टिमनी दें कि पहले उनका कितना एवरेज आ रहा था और इन हैबिट्स को फॉलो करने के बाद उनका एवरेज कितना आया है।
फॉलो करके अब कितना आ रहा है,
हाँ, तो नेक्स्ट वीडियो उन्हीं के साथ होगा और उनकी जो ऑटोमेटिक गाड़ी है और हमारी Nexon मैनुअल दोनों का कंपैरिजन करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, लेकिन उससे पहले आप भी जान लीजिए कि एवरेज कैसे निकाला जाता है।
कैसे निकलता है निकलता है आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। भविष्य में बताएंगे क्योंकि वो रोज़ ड्राइविंग करते हैं और रोज़ अपना जो एवरेज है वो गाड़ी का निकालते हैं। तो चलिए भविष्य की तरफ।
हेलो गाइस, आपका चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और सबसे पहले सब कुछ भी बताने से पहले मैं आपको अपना मीटर दिखाना चाहूँगा। और जो लोग Nexon चलाते होंगे वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि इसमें जो माइलेज है वो ट्रिप का शो होता है। तो यहाँ पे मेरी ट्रिप देखिएगा कितनी किलोमीटर की है ट्रिप है, 741 किलोमीटर, ठीक है, पॉइंट नाइन तो 42 किलोमीटर ही हो गया। और एवरेज शो कर रहा है इस 741 किलोमीटर चलाने में मैंने 19 का एवरेज पाया है। और ये सब हिल हिल का है क्योंकि हम अल्मोड़ा में रहते हैं उत्तराखंड में, तो यहाँ पर हिल ही है मोस्टली। और ये पेट्रोल गाड़ी है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि आरपीएम देखिए यहाँ पर को 8 तक है। तो इस तरीके से आप जान सकते हैं कि ये पेट्रोल गाड़ी है और एवरेज शो हो रहा है 19 का और ट्रिप है 742 किलोमीटर, 742 किलोमीटर चलाने में मैंने 19 का एवरेज आया है मुझे, वो भी हिल्स पे। तो आप लोगों से मैं ये कहूँगा कि आप जो भी संचय कर रहे थे हमारा पहले वाले वीडियो पे, जिनको भी डाउट था थोड़ा सा भी, तो 19 का अगर एमआईडी में शो कर रहा है देखिए, तो कम से कम गाड़ी और जो एवरेज एक्चुअल एवरेज है उसमें 2 का अंतर हो सकता है, तो तब भी 17 या 18 का एवरेज हमें ये गाड़ी आराम से दे रही है। अब बात करते हैं कि आपकी गाड़ी क्यों नहीं दे रही है।
आप लोग जो भी परेशान हैं, किसी का आठ, मैं बहुत देख रहा हूँ फेसबुक के जो Nexon के फ़ैन क्लब्स हैं उसमें देख रहा हूँ कि लोग कह रहे हैं कि आठ का एवरेज आ रहा है, दस का एवरेज आ रहा है। वैसे ही यूट्यूब में हमारे चैनल पे बहुत कमेंट आए हैं कि हमारी गाड़ी पे ग्यारह का ही एवरेज आता है, या मैं मोस्टली चौदह का एवरेज आता है, उससे ऊपर एवरेज नहीं आता है, या किसी का दस है, ठीक है। और कुछ लोग कह रहे हैं कि गाड़ी को खरीद खरीदो ही मत, बहुत कम एवरेज है। तो उनको मैं बताऊंगा कि गाड़ी कैसे चलाएं कि आपका एवरेज अच्छा आए। देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट जो होता है Nexon पे गाड़ी चलाने पे, ये जो बीच वाला पोर्शन है दिख रहा है आपको, जहाँ पर को इंस्ट एफ ई लिखा हुआ है, इसका मतलब है इंस्टेंटेनियस फ्यूल कंजम्पशन, ठीक है। इंस्टेंटेनियस का मतलब होता है कि जिस समय आप गाड़ी चला रहे हैं उस टाइम पे कितना तेल खर्च हो रहा है। अगर ये आपका दो या तीन पे है तो उसका मतलब होता है कि बहुत कम एवरेज आ रहा है, छः या सात, ठीक है। और ये अगर फुल तीस पे है तो इसका मतलब थर्टी का एवरेज दे रही है गाड़ी उस टाइम पे, जिस टाइम पे आप चला रहे हैं गाड़ी उसी टाइम का है, ये हर समय बदलते रहेगा, ठीक है। और ये मिडिल पे है तो इसका मतलब है कि फिफ्टीन का एवरेज उस समय पे गाड़ी जिसमें आप चला रहे हैं मिल रहा है। तो यहाँ पर को आपको ध्यान में रखना है कि आप जो है बहुत ही स्मूथ एक्सेलरेशन चले रखें। देखिए, तो मैंने आपको अभी इंस्टेंटेनियस फ्यूल कंजम्पशन समझाया। अब मैं आपको बताऊंगा कि ये इसको ज़्यादा से ज़्यादा रखना है। इसको ज़्यादा से ज़्यादा रखेंगे तो आपका एवरेज अच्छा आएगा। और वो कैसे आता है, वो इको मोड, ये जो मोड्स हैं यहाँ पर, सिटी मोड या स्पोर्ट्स मोड में कन्वर्ट करने से नहीं आता है। इसका सिंपल सा फंडा है, Nexon पे जो हमने पाया उसमें सिंपल सा फंडा है, आप जितना ज़्यादा एक्सेलेरेटर दबाओगे, गाड़ी को जितना ज़्यादा पुश करोगे, उतना कम एवरेज आएगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं ढलान पे हमेशा इको मोड रखता हूँ। गाड़ी जब ढलान पे होती है हमेशा इको मोड रखता हूँ और गाड़ी को थर्ड गियर में छोड़ देता हूँ, बस ढलान पे खाली छोड़ देता हूँ, जिससे क्या होता है कि मेरा इंस्टेंटेनियस फ्यूल कंजम्पशन थर्टी पहुँच जाता है, थर्टी रहता है हर समय। तो गाड़ी बस नीचे को ढलान पे जाते रहती है, कोई एक्सेलरेशन नहीं देता हूँ, ठीक है। और थर्ड गियर पे गाड़ी कंट्रोल भी रहती है, तो उस वजह से मेरी स्पीड भी जो है चालीस बयालीस, जो मेरा पहला वाला वीडियो है आप वहाँ पर देख सकते हैं, तो थर्टी का एवरेज मैंने वहाँ पर को ले लिया। अब जब चढ़ाई आती है, चढ़ाई में सबसे ज़्यादा तेल खाती है गाड़ी, ठीक है, उस टाइम पे मैं स्पोर्ट्स मोड डाल देता हूँ। स्पोर्ट्स मोड डाले, आप लोग सोचेंगे स्पोर्ट्स मोड में एवरेज कम आता है, नहीं, आप जितना ज़्यादा पुश करेंगे गाड़ी को उतना ज़्यादा एवरेज कम होगा। तो मैं स्पोर्ट्स मोड डालता हूँ और बहुत कम एक्सेलरेशन देता हूँ, जिससे मुझे चढ़ाई में भी करीब चौदह से पंद्रह का एवरेज मिल जाता है गाड़ी में, तेरह चौदह ऐसे करके मुझे एवरेज मिल जाता है, क्योंकि मैं बहुत कम एक्सेल, क्योंकि पावर बढ़ जाती है तो एक्सेलरेशन कम देना पड़ेगा। अगर आप इको या सिटी में चढ़ाई में चलाओगे तो आपको एक्सेलरेशन ज़्यादा देना पड़ेगा। तो यहाँ पर को ऐसा हो जाता है। उसके बाद जो प्लेन है वहाँ पर को मैं इको मोड नहीं रखता हूँ, ना सिटी रखता हूँ, वहाँ पर सॉरी सिटी रखता हूँ, इको और स्पोर्ट्स मोड नहीं रखता हूँ। तो सिटी पे क्या होता है कि प्लेन है बिल्कुल, और मैं थर्ड गियर रखता हूँ या फोर्थ गियर रखता हूँ और बहुत ही स्मूथ एक्सेलरेशन से चलाता हूँ, और उस समय पे भी मुझे सोलह सत्रह का एवरेज मिल जाता है गाड़ी से, अगर स्मूथ एक्सेलरेशन से गाड़ी हम चलाएंगे। तो कुल मिला के मुझे जो है ये उन्नीस का एवरेज इसमें एम I D में शो हो रहा है, और मैंने टैंक टू टैंक फुल करके नाप के आपको वीडियो बनाई रखा है, वहाँ पर को मुझे एवरेज मिलता है करीब सत्रह से अट्ठारह का, जो टैंक टू टैंक फुल अगर नापते हैं तो सत्रह से अट्ठारह के आसपास इसमें, मतलब मैक्सिमम मुझे अट्ठारह मिला है एवरेज टैंक टू टैंक, और एम I D में वो नाइनटीन शो करता है। तो अब ये नाइनटीन शो कर रहा है, इसका मतलब मुझे अट्ठारह का एवरेज मिला है। तो इसी चीज़ को आप भी फॉलो करें, और आप लोग फॉलो करेंगे तो आपका जो दस का एवरेज आ रहा है, जो आठ का एवरेज आ रहा है, वो अचानक से चेंज हो जाएगा। और बहुत जल्द हम आपके लिए एक हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उनका वीडियो भी लेके आने वाले हैं। उनका एवरेज भी नहीं आ रहा था, तो उन्होंने मुझे सिर्फ फ़ोन पे जो है कांटेक्ट करा और उनको मैंने ये बातें समझाई, तो उनका भी एवरेज अब जो है, उनकी तो ऑटोमेटिक है, तो उनका एवरेज ट्वेंटी तक पहुंच गया है और वो काफ़ी खुश है। और बहुत जल्दी हम उनको अपने चैनल पे कोशिश करेंगे, उनसे बात करेंगे कि वो आएँ और बताएं कि पहले क्या एवरेज आ रहा था और बाद में क्या एवरेज आ रहा था, तो आप लोगों के लिए प्रूफ हो जाएगा। इसलिए जो है आप जो है बने रहिए हमारे चैनल के साथ और इंतज़ार कीजिए हमारे अगले वीडियो का। सो गाइस, अगर आपको अपनी Nexon से किसका जैसा एवरेज चाहिए, स्विफ्ट जैसा एवरेज चाहिए, तो आप इन ड्राइविंग हैबिट्स को फॉलो कर सकते हैं।
स्विफ्ट जैसा
और जब आप फॉलो करके अगर आपका एवरेज बढ़ता है Nexon का, तो हमारे चैनल पे
ज़रूर बताइएगा कमेंट करके।
कमेंट करके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है
तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और मेरी वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
ना भूलें।
तब तक के लिए bye bye, stay safe, keep blessed.
Blessed, bye bye.